तो bigg boss डे थ्री पे हम प्रवेश कर चुके हैं और back to back fights back to back fights कोई सांस लेने की जगह नहीं।
यार bigg boss तो शुरू होता रहता है, लेकिन उससे पहले मैं देवियों सज्जनों आप लोगों से बोलना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि नोटिफिकेशन आए तो ना। हम लोग बोले जा रहे हैं, आप लोगों को वीडियो पहुँचने दिए तो ऐसे कैसे होगा।
हाँ।
तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि आपको तक जो है ना सारी नोटिफिकेशन तो आए।
कंटेंट पहुंचता रहे, आप भी जो है वो इससे लुत्फ़ अंदोज़ होते रहें।
बिल्कुल।
हम तो हो ही रहे हैं bigg boss देख देख कर।
बिल्कुल।
और आज की अगर एपिसोड की बात की जाए, जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि back to back back to back back to back चार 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 फड्डे शड्डे शड्डे और दो तीन आज की हाईलाइट्स थी। सबसे बड़ी हाईलाइट तो मैं ये कहूँगा कि ऐश्वर्या और नील को बिठाया गया और bigg boss ने उनसे कुछ बातचीत की और बड़े ही सख्त अल्फाज यूज़ करके उनको बताया गया कि भाई आप लोग बोरिंग हो।
हाँ जी। बिल्कुल। बिल्कुल। बता दिया।
तुम कुछ बोलो ना इसमें।
अब वो यार मैं <laughs> उनको खुद समझ नहीं आ रहा, मुझे समझ नहीं, मुझे आपस में भी जो कॉन्वर्जेशन कर रहे थे कि नील ऐश्वर्या को समझा रहा है, ऐश्वर्या उसको समझा रही है, मुझे लग रहा है उनको तब भी कुछ समझ नहीं आ रहा कि वो बोल भी क्या रहे हैं और एक क्या समझ रहे हैं और bigg boss उन्हें क्या बोलना चाह रहे हैं और वो क्या समझ रहे हैं।
हम्म। हम्म हाँ।
उनके पास कुछ था ही नहीं। वो वही वाली बात तो कह रहे हैं ना कि हम कोई प्लान स्ट्रेटजी के साथ आए नहीं है।
हम्म एक खाली स्लेट के साथ हम लोग आए हुए हैं।
ठीक है, एक होता है कि आप प्लान के साथ ना हो, एक होता है कि आप, क्योंकि आपको पता नहीं होता क्या आने वाला है, एक होता है आप गेम देखते हुए प्लान बनाओ, वो बना भी नहीं रहे।
हम्म। हम्म। हाँ।
ठीक है, अब उसको लग रहा है ऐश्वर्या को कि शायद लड़ने का बोल रहे हैं कि नहीं अब मैं लड़नी लड़ने शुरू, तो वो लड़ना शुरू लड़ना शुरू हो गई, तो वो चीज़ शुरू हो गई।
हाँ तो आज हमने देख लिया वो बेफालतू में लड़ना शुरू, चीखना चिल्लाना शुरू।
तो उनको अभी तक इन दोनों को ना समझ नहीं आ रहा है कि यार क्या चीज़ है।
हाँ। हम्म।
तो वो वो जैसे बैठे हुए थे वो यही हुए थे कि क्या आपका फॉर्मेट क्या है, ये वो कह रही है।
हाँ। नहीं वैसे एक एक बात मुझे उनकी ऐश्वर्या की एक ऐसी लगी मुझे कि वो कंफ्यूज तो थी, लेकिन उसने एक पॉइंट दिया bigg boss को कि भाई bigg boss ने खुद ने कहा था कि जैसा आप पहले सोच कर आए, जैसा पहला होता था अब वो ऐसा नहीं होगा।
हम्म।
तो अगर पहले जैसा होता था और ऐसा नहीं होगा तो फिर क्यों हमें क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, हमसे क्या फॉर्मेट है फिर कि हम जो है वो लड़ना शुरू कर दें, क्या करना शुरू कर दें?
हम्म हम्म। हम्म।
क्योंकि पहले यही होता था लड़, लड़ना, पॉलिटिक्स वगैरह ये सब, अभी भी यही हो रहा है।
हम्म।
फिर bigg boss ने वर्ड यूज़ किया कि आप बोरिंग, आप लोग कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है ना एंटरटेनमेंट, चलो फड्डा नहीं तो कुछ भी नहीं, लेकिन बोरिंग तो ना बने ना आप लोग।
हम्म। यार देखो, अब मुझे वो भी समझ नहीं आता कि जब शुरू में हुआ था तो ये बोला था कि यार आपको अपनी ओरिजिनल पर्सनैलिटी लेकर आनी है, आप जैसे हैं वैसे रहें, आप फेक ना बने।
हम्म।
तो अगर वो हैं ही ऐसे, ठीक है, वो इतना नहीं लाउड होते या किसी से ज़्यादा इंटरेक्ट करते, अगर वो ऐसे हैं तो उसमें उनकी भी तो कोई गलती नहीं है। वो जो चीज़ है वो अपने they showing their true self ना, कि जो हैं वो वो दिखा रहे हैं।
हाँ। हम्म।
तो अब उनमें उनकी तो भी कोई गलती नहीं है। वो बात अलग है कि कि वो हाईलाइट नहीं हो पा रहे।
तो अब ऐसा लग रहा है। हम्म। तो वही बात है कि जो भी bigg boss उनसे चाह रहे हैं, लेकिन उसका इम्पैक्ट उन्होंने या इसका रिजल्ट उन्होंने ये समझा कि भाई अब हमें इन्वॉल्व होना है, और ऐश्वर्या ने तो ये समझा है कि उन्हें फड्डे करना है।
हम्म। हम्म।
तो ऐश्वर्या को जो है वो बाहर निकलते के साथ ही हमने देखा कि वो बाबू भैया के साथ भी फड्डा करना शुरू हो गई थी, ठीक है।
हाँ।
उसके साथ साथ फिर वो दो तीन और ऐसे घर के सदस्य थे जिनके साथ वो चीखना चिल्लाना शुरू हुई, तो उनका एक अलग ही रूप दिखा जो एकदम साइलेंट और एकदम खोई खोई सी थी, अब वो फुटेज आना शुरू हो गई।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो क्या bigg boss सही चाह रहे थे या कुछ और चाह रहे हैं?
अच्छा, उसमें मुझे एक चीज़ भी समझ नहीं आई कि यार इतना अगर वो बाबू भैया के साथ जो फटा हो रहा था तो वो नील जो है वो ना उन्होंने कुछ बोला ना वो इन, बीच में इंटरफेयर किया उन्होंने, मतलब उनकी वाइफ है, मुझे पता नहीं सही भी है गलत भी है।
हम्म हम्म हम्म। देखो सेम चीज़ अन, अंकिता और विकी वाला भी अगर आप देखें तो जब
उनके तो अभिषेक की फाइट हो रही थी तो वो खड़े हुए थे साइड में, बस देख रहे थे।
हो रही थी तो खड़े हुए थे, उसे पता था अपनी वाइफ पे भरोसा था कि वो निपट लेगी अकेली, उसने अच्छा वेल निपटा।
हाँ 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 हाँ। हम्म
और बाद में विकी ने उसको समझाया कि यार वो जो आपने अल्फाज जो यूज़ किए ना स्टूपिड वगैरह, वो आप यूज़ ना करें, लेकिन आप जो अपनी बात मनवा रही थी बिल्कुल ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ, मतलब वही वाली बात कि ये दो कपल्स हैं, मतलब ऑब्वियसली शादी हुई हुई है, लेकिन फिर भी इन्होंने इतना इंटरफेयर नहीं किया जितना जो एक कपल नहीं है उसकी बात पे, जैसे ईशा का पड्डा हुआ, अभिषेक घुसाया, वही कपल हो भी नहीं आप, ठीक है, और आप वो इतना आ गए कि इसको अगली अगली कैसे बोला, अगली she is the prettiest.
हम्म हाँ हाँ। वो तो अलग ही कपल है। हाँ हाँ। असली कपल होने का सबूत दिया। अगली कैसे बोला? She is not ugly, prettiest. ओए होए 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 होए।
ओहो हो हो ओ हो हो।
जबकि बात बाकियों की सही थी। विकी ने फिर बाद में उसे समझाया भी कि भाई लड़कियों के फड्डे में लड़के को नहीं घुसना चाहिए, चाहे उसने कुछ भी बोला उसको, वो दोनों निपट लेगी आपस में।
हाँ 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 हाँ।
आप जब घुसते हो आप हावी हो जाते हो एज अ मेल बंदा, तो उसमें लगता है कि आप बहुत ज़्यादा हावी हो रहे हो, तो वो भी बात उनकी सही थी।
हम्म। लेकिन मुनव्वर ने मुझे लग रहा है सही बोला कि यार वो अपना जो क्या नाम है खानजादी, उन्होंने उड़ता हुआ तीर लिया है, ठीक है, मतलब वो मेरे ख्याल से अभिषेक को ही बोली थी, क्योंकि वो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा जेलस भी हो रही है कि अब वो खानजादी के साथ बैठा हुआ बातें कर रहा है, सुबह भी बैठा हुआ, वो भी बोलती हुई कि आप सबके साथ हो, मैं आपके कैसे करूँगा, आप तो सबके इधर उधर।
हाँ यही मुझे लग रहा था। हाँ। हम्म हम्म,
तो वो थोड़ा जैसे उसने अभिषेक को टॉन्ट मारा, लेकिन वो खानजादी ने बोला कि नहीं मैं भी।
हाँ। ये दोनों कपल जो है ना वो बहुत ही अजीब है, ईशा और अभिषेक।
हम्म।
फड्डा ऐसा कि पूछो नहीं, मोहब्बत इतनी कि पूछो नहीं,
हाँ, वो एक पता नहीं कहते हैं ना कि एक दूसरे से लड़ते लड़ते एक दूसरे के लिए लड़ने मरने पे आ गए।
मरने पे आ गए। बड़ा अजीब था वो। अच्छा ईशा का मुझे लगता है उसे कॉपी करने का बड़ा शौक है, वो किसी के भी स्टाइल से बड़ा जो है ना उसको एक मुद्दा बनाती है और उस पर वो फिर डिफेंड करती है, लड़ती है।
मुझे शुरू में ईशा लगता है कि यार जैसे स्टेज पे भी था कि वो नहीं हमारे ऐसा नहीं था, भोली लगती थी कि यार बेचारी चलो मासूम सी, लेकिन बड़ी चालाक बंदी है ईशा, भोली वोली नहीं है कोई।
हम्म हम्म हम्म। नहीं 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 भाई। अच्छा मुनव्वर का भी बड़ा मुझे आज जब वो बैठे हुए थे अभिषेक के साथ और अभिषेक बता रहे थे कि मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं जो शादी करना चाहता हूँ उससे और बॉन्डिंग क्रिएट करना चाहता हूँ और शादी करके ले जाऊँगा।
हम्म हम्म।
अभिषेक मुझे इस पर जो है ना, इस पर मुनव्वर जो है ना, मुझे उसकी बड़ी एक स्ट्रॉन्ग गेम इस वक्त चल रही है।
हम्म।
नेगेटिव नहीं बोलूँगा, गेम खेलने आया हुआ है बंदा, मैं खुद उनको लाइक करता हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मुनव्वर जो है ना वो
हाँ।
समझ गए कि अभिषेक किस टाइप का बंदा है, उसके सामने अपने सीक्रेट्स रिवील नहीं करते, क्योंकि जिस बंदे ने अभिषेक के सामने अपनी कोई बात बोली है तो अभिषेक ने जो ना बड़ा चला गया, जैसे वो फाट वाला मसला हो गया था, उसने फैला दी।
हाँ हाँ।
तो मुनव्वर इस मामले में बहुत अक्लमंद है कि उसे पता है कि अभिषेक के सामने कोई अपनी पर्सनल बात नहीं बन सुननी है, उसके वीक पॉइंट समझ लो सारे।
यार मुनव्वर जो है ना वो उसका गेम ऑन पॉइंट है मैं तो कहूँगा।
और वो तो कह रहा है मैंने तो अभी गेम शुरू नहीं किया, जब गेम शुरू नहीं किया तो बंदा इतना पहुंचा हुआ है, तो जब शुरू करेगा तो क्या होगा?
गेम उसका गेम ऑन पॉइंट है और वो कहते हैं ना कि एफर्टलेसली वो ऊपर जा रहा है।
बिल्कुल।
मतलब उसको इतना वो कोई एफर्ट नहीं कर रहा कि आपको दिखे कि यार ये कुछ हाईलाइट होने की या किसी के साथ करने की एफर्ट कर रहा है।
हम्म, हम्म,
वो एफर्टलेसली ऊपर जा रहा है और बड़ा अच्छे से जा रहा है।
हम्म। कहीं भी वीक नजर नहीं आया। इवन जो बाबू भाई के साथ का मसला चल रहा है कि बाबू भाई का सबसे बड़ा एक तो मसला ये है कि वो काम करके भूल जाते कि उन्होंने काम क्या किया है, या बढ़ चढ़ के बोल देते भाई मैंने बर्तन धोए, कब धोए,
हम्म। उनको नहीं याद रहता। वो कहता है ना मुनव्वर कह रहा है मैंने हेल्प कुछ तो की होगी।
कुछ तो की होगी।
बोला कुछ तो हेल्प किया है।
नहीं कोई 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 अपना काम।
याद नहीं है बट कुछ तो किया है।
मैंने कुछ तो हेल्प की होगी। क्या की होगी याद नहीं पर कह रहा है कुछ तो की होगी।
और बाबू भाई की किस्मत इतनी खराब है कि जब भी वो कुछ कहते हैं ना कि यार मैंने ये शायद किया है या मैंने किया है कॉन्फिडेंस के साथ, कोई दूसरा बंदा आके बोलता है भाई ये तो मैंने किया, तुमने क्या किया, फिर बाबू बोलते हैं मैंने कुछ तो किया होगा।
वो प्रूव हो जाता है। वो प्रूव हो जाता है।
ये बड़ा फनी होता है यार बाबू भाई।
तो वो यार वही वाली बात जो शुरू में बोली थी कि दिमाग वाले जो है ना उनके पास दिमाग नहीं है। तो मेरे ख्याल से अब जो है ना ये शफलिंग होनी चाहिए क्योंकि अब सिंस आपको भी गेम समझ आ रहा है हमें भी लोग समझ आ रहे हैं bigg boss को भी समझ आ गया भाई कौन किस टाइप का तो ये शफलिंग होनी चाहिए।
हाँ सही है यार। हम्म। हाँ।
जैसे मनारा जो वो दिल वाले में फंसी हुई है जबकि कुछ उसके मसले चल रहे हैं फिर ये जो दिमाग वाले
मनारा दिमाग वाले में तो नहीं जा सकती, आज मैंने देख लिया।
कहीं भी नहीं जा सकती लेकिन जो दिमाग में जो दिल में है ना जैसे विकी है विकी दिल से नहीं खेल रहा विकी स्ट्रेटेजी बना रहा है तो वो उसको कहीं और जाना चाहिए।
नहीं नहीं, स्ट्रेटेजी बना रहा है।
ऐश्वर्या नील को नहीं पता ईशा भी जो है वो दिल से तो नहीं खेल रही।
हम्म।
तो इस तरह की शफलिंग होनी चाहिए कि जो है जैसे नवेद मैं कहूँगा वो दिल से खेल रहा है उसमें कोई स्ट्रेटेजी कुछ नहीं है तो उसको उधर भेज दो ठीक है।
हाँ। दिल में भेजो।
तो बाकी भी आप ले लें सना जो है वो भी पता नहीं किस चीज़ से खेल रही हैं।
बहुत ही अभी, अभी बहुत ही इनडिफरेंट, न्यूट्रल और अभी समझ रही है वो भी।
हम्म हाँ तो वो कुछ ऐसे हैं जो कि अभिषेक दम में चलो ठीक है कुछ और भी जो है उनको ऐसे शफलिंग होनी चाहिए कि यार जिस जगह वो बिलोंग करते हैं उनको वहाँ डाला जाए ताकि मज़ा आए।
हम्म। हाँ। हाँ। मैं भी अभी इनिशियल पॉइंट है, bigg boss खुद भी देख रहे होंगे कि टास्क जैसे स्टार्ट हो तो आहिस्ता आहिस्ता देखते हैं किस तरीके से होता है, क्योंकि मैनेजमेंट घर की तो बिगड़ चुकी है, क्योंकि जो दिमाग वाले हैं वो टास्क एक को असाइन करते हैं, एक को नहीं करते हैं, और एक पे इतना बोझ डाल देते हैं कि फिर वो फट पड़ते हैं।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
आज असली फड्डा ही उस बात का हो रहा था जो जिग्ना के साथ भी हो रहा था, बाकियों के साथ भी हो रहा था। जो लोग किचन में आना चाह रहे हैं वो किचन में उनको ड्यूटी नहीं मिल रही, कुछ लोग बहाने कर रहे हैं मेरे नाखून का मसला है, गार्डन में चार लोग मिलके जो है वो झाड़ू लगा रहे हैं।
हम्म। झाड़ू लगा रहे हैं।
तो इतनी मिसमैनेजमेंट दिमाग वालों से तो नहीं चल रही ये चीज़।
इनसे तो नहीं हो रहा। वही वाली बात ना बीच में फिर फड्डा भी हुआ कि अभिषेक कहता है कि यार ये सिर्फ़ एक टास्क कर रहा है अनुराग वो सिर्फ़ झाड़ू लगा रहा है ऐसे तो नहीं होता जब सब मल्टीपल टास्क कर रहे हैं दो टास्क कर रहे हैं तो करना चाहिए।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। हाँ।
तो ये इश्यूज तो हैं। जब दूसरा मैं ये कहूँगा कि यार हमने <laughs> पिछले उसके प्रोमो से देखा कि यार वो अंकिता और उनकी विकी की के वो हो रही है कि यार तुम मेरे साथ नहीं होते वो हमें कोई एपिसोड में नहीं देखा।
नहीं।
लेकिन ये बड़ी अच्छी टैक्टिक है कि यार प्रोमो के अंदर आपने ऐसी चीज़ डाली जिसने हुक किया, हम है हमें वेट कर रहे थे, मैं पूरे एंड तक वेट कर रहा था कि यार वो आएगा, उनका क्या होता है।
हाँ। होगा।
शुरू में भी उनको टारगेट bigg boss करते हैं विक्की को कि यार वो आप नवेद को लेने चले गए, देखा अंकिता, लेकिन आपको उन्होंने टॉन्ट किया, आपको नहीं, आपको फ़ौरन फ़ौरन बुलाया, तो चीज़ थी।
हम्म।
तो वो मुझे लग रहा था जब ये था कि यार इस एपिसोड में होगा कि एक कपल है जो कि साथ हैं तो bigg boss उनको अलग कर रहे हैं, और जो एक अलग हैं bigg boss उनको साथ कर रहे हैं, कोई इस टाइप की चीज़ हो रही है, तो वो लेकिन मिस थी।
हम्म। हाँ। ना। विकी और अंकिता की तो इस वक्त बड़ी स्ट्रांग गेम चल रही है।
नहीं मुझे नहीं लगता है स्ट्रॉन्ग। यार मुझे लगता है वो जो दो है ना, वो दोनों बिल्कुल अलग पर्सनैलिटीज़ हैं, ठीक है।
हाँ लेकिन ये अच्छी बात है वो रिस्पेक्ट करते हैं। वो ऐश्वर्या की तरह वो नहीं कहती कि यार तुम मेरे साथ ही रहो।
हाँ।
जैसे आज नील मुझे नज़र आया ये कहता हुआ ऐश्वर्या को कि भाई मुझे जो है ना वो थोड़ा सा करने दिया करो जो मैं कर रहा होता हूँ।
हाँ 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 हाँ।
और ऐश्वर्या मुझे बहुत ही ज़्यादा इमेच्योर बच्चा करके जो उसको कर रहा होता है।
हम्म। बिल्कुल।
आपको मैंने पहले एपिसोड में प्रीमियर में कहा था कि भाई मुझे थोड़े से बहुत इमेच्योर नज़र आ रहे हैं।
हम्म।
नील इतना नहीं है लेकिन ऐश्वर्या ज़्यादा है।
हम्म मुझे लगता है नील ने उसको शायद बनाया है, वो बच्चे ट्रीट ही ऐसे किया है कि वो बच्चे की तरह या कुछ, तो वो है ही इमेच्योर कि आप पैम्पर्ड वाली जैसे वो बिहेव भी कर रही थी पूरी उसमें, तो यही था।
बच्चे की तरह रखा हुआ है। हम्म रह रही है ऐसा। पैम्पर्ड है बहुत। हाँ बहुत ही ज़्यादा बच्चा लग रही है।
और वो bigg boss एक सब कहते भी ना कि आपको क्या लग रहा है कौन किसको नीचे खींच रहा है, तो कह रहे हैं नहीं, लेकिन ऑब्वियसली ऐश्वर्या की वजह से नील भी कुछ नहीं कर रहा है, तो ये चीज़ थी।
बिल्कुल। हम्म।
दूसरा वो जो आप कहते हैं कि यार अंकिता और उनका बॉन्ड का, देखें ये जो प्रोमो में डाला, ठीक है, तो उसमें भी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे ना, वो अंकिता चाह रही है कि आप उसको टाइम नहीं दो, उसको टाइम दो, बाकी चीज़ों से हटो, दूर हटो।
हम्म।
बेशक इसमें एपिसोड में शो नहीं लेकिन हुआ है जब भी प्रोमो में देखा वो चीज़ तो है।
हम्म।
दूसरा मैं कहता कि दोनों जो है ना ये बिल्कुल अलग पर्सनैलिटी है, ऐसे कि अंकिता जो है उसको शो में आने का भी शौक नहीं था, ठीक है, पहले भी बोला कि यार पहले भी अप्रोच किया था bigg boss के लिए, लेकिन वो नहीं है। इस बार जब विकी के को भी इन्वॉल्व किया गया तो वो लोग आ गए, मेरे ख्याल से ज़्यादा फोर्स विकी नहीं किया होगा कि चलो चलते हैं, एज कपल जो भी होगा ईजी होगा।
हम्म। हम्म।
अंकिता को कोई शौक नहीं था, वो अभी भी मेरे ख्याल से है कि अगर उनको बोलें तो वो जा सकती हैं और जाने को तैयार हैं, उनको इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हाँ हाँ।
लेकिन जो विकी है ना, वो वो होते हैं कि यार वो कि चलो वाइफ हो, केयर करता हूँ, रिस्पेक्ट करता हूँ, हर चीज़ करता हूँ ना, वो अलग जगह है, लेकिन यहाँ पे मैं गेम खेलने आया हूँ तो मैं जो है ना अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा गेम में। और वो होता है ना कि गेम खेलने के लिए, जीतने के लिए, गेम के लिए कुछ भी कर सकता है, तो वो उसको है कि मैं मुझे फुल कॉन्सेंट्रेशन अपने गेम पे चाहिए वाला बंदा है।
हम्म। बिल्कुल इसने इवन जब वो लोग पार्क में वॉक कर रहे होते हैं साथ में तब उसने खास बोला कि मैं तुम्हारे साथ डिस्कस नहीं कर सकता गेम अपनी जो मैं सोच रहा हूँ वो तुम छोड़ दो तुम मुझ पर विश्वास करती हो ना मुझे भरोसा है ना तो बस।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। तो होता है कुछ लोग होते हैं ये बात मैं भी पता है जब मैं कोई गेम खेल रहा होता हूँ ना, मैं नहीं देखता आगे पीछे कौन है, मैं कंपेटिटिव होता हूँ कि यार मैंने ये गेम खेल रहा हूँ तो मैंने जीतना है, ठीक है।
हाँ। हम्म। हम्म।
मेरे ख्याल से विकी की भी वही है कि अभी मैं गेम में हूँ, मैं यहाँ खेलने आया हूँ, जीतने आया हूँ, ठीक है, आप हो, ठीक है, साथ हो, लेकिन गेम नहीं छोड़ूंगा, ये वाला चक्कर तो है।
सही बात है। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है।
दूसरा ये कि यार मुझे खानजादी की भी जो है ना वो पर्सनैलिटी बड़ी निकल के आती नज़र आ रही है।
वो जो आपने लास्ट कहा था कि इनका रैम मिली हुई है।
लास्ट में उन्होंने रैप किया, इसके अंदर भी जो है ना वो लोगों से बात कर रही हैं। एक तो मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई कि यार ये तहलका भाई और खानजादी की इतनी दोस्ती कैसे हो गई। वो पुल उसको लेके कहने कि तू ऐसे नहीं कर, तू ऐसे कर, वो कहती है
हाँ। रोना मत, तब पहले भी बोला था तो एक रो, रोइयो मत जो सेकंड डे था तब से वो बॉन्डिंग हो रही थी।
हाँ तो वो उनकी बड़ी बॉन्डिंग एकदम से जो है ना वो हुई है। मेरे ख्याल से ज़्यादा लंबी नहीं चलेगी अगर अचानक से बनी है, वरना एक एक बॉन्ड बनता दिखता जैसे मनारा मुनव्वर का बनता हुआ दिखता है, सोनिया और खानजादी का चल रहा है, वो बीच में हुआ भी फड्डा उन्होंने सॉल्व किया तो वो दिख रहा होता है, लेकिन अचानक जो बनते हैं मेरे ख्याल से वो अचानक ही ख़त्म हो जाते हैं।
नहीं चलने वाली नहीं चलने वाली। हम्म। हम्म।
तो खानजादी की मुझे नेचर होती है जब वो वो ट्रायंगल वाला भी चल रहा होता है ना कि अंकिता और जिग्ना हुआ, वो मुझे कहती है ना ये इसके कैसे ट्रायंगल बनाया हुआ है, उसको इसको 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 उसको इसको इतना लंबा बोलती रहती बोलती रहती है ना कि यार ये फड्डा हो रहा है, लेकिन वो एक मोमेंट एंटरटेनिंग बन गया।
हाँ।
तो उसके अंदर वो चीज़ है कि वो
वहां से यहाँ यहाँ से वहां वहां से यहाँ यहाँ से वहां वहां से यहाँ यहाँ से वहां वहां से कहाँ जाऊँ मैं?
अगर खुल के सामने आए सब चीज़ें करे ना तो वो बेशक, हाँ बेशक अगर वो एफर्ट ना भी करे तो वो एंटरटेनिंग बंदी है, कंटेंट बना सकती है।
सबको चुप करवा के एक कंटेंट दे सकती है। हम्म।
तो वो मुझे लग रहा है उसके अंदर चीज़ है जो कि आहिस्ता आहिस्ता ना वो खुलेगी तो बेहतर होगी।
हम्म। अरुण भाई की ज़रा बात कर लेते हैं आज छोटा मोटा फड्डा जो है वो अरुण भाई ने भी किया किचन में अभिषेक के साथ।
हम्म बिल्कुल।
और उन्होंने जैसे कहा कि भाई अभिषेक जो है वो मुझे पिन कर रहे हैं कि भाई बर्तन धोएगा कि मैं धो लूँ।
हम्म।
मुझे सबसे अच्छी जो एक एंटरटेनिंग चीज़ लगती है ना वो अरुण भाई का जो है ना वो लहजा और जो बोलने का तरीका है, जो डायलॉग बाजी है उनकी, जो एक टिपिकल क्या कहते हैं हैदराबादी या कौन सी इलाके की जो कहते हैं, वो सुनने वाली है।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल।
और वो उंगली करके सूंघने वाली और वो सारे जो मुहावरे और जो भी ये स्टेटमेंट्स होती है ना वो सुनने वाली होती है।
<laughs> वही बात है। हाँ यार अच्छा सबका ना यहाँ पे शो में मेरे ख्याल से अलग अलग स्टेट से हैं, अलग अलग इलाके से आए हैं, अलग अलग फील्ड से आए हैं, तो सबकी लैंग्वेज का जैसे वो एंड में उसका भी होता है, वो मुनव्वर वो बता रहा होता है शायद कि यार एक्सेंट का मसला है खानजादी का, सबके एक्सेंट अलग अलग है, जिग्ना का अलग है, वो जैसे बोलती है, मनारा जैसे वो बात करती है, सबको अलग लगता है, तो वो अलग है, सबका सबका इंटरेस्टिंग है।
आपको कैसा लगता है? हम्म। एक्सेंट का मसला है खानजादी का। हम्म। हाँ। हर कोई यूनिक है।
खानजादी का भी इंटरेस्टिंग है, मनारा का भी इंटरेस्टिंग है, मुनव्वर का भी अलग है, अभिषेक का फुल अग्रेसिव वाला, सबके अलग अलग एक पर्सनैलिटी है, तो वो अच्छी है।
हम्म। हाँ।
वो वही बात है, वही डिफ्रेंशिएट करती है अरुण भाई को भी क्या बाकियों से कि वो उनका पूरे कमेंट्री वाला स्टाइल हो, जिस तरीके से वो वर्डिंग यूज़ करते हैं, एफर्टलेसली वो भी है, ये नहीं कि वो जानबूझ के कर रहे हैं, वो है ही उनकी उनकी है ही ज़बान में ऐसी है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। बनावट नहीं है। जैसे मुनव्वर ने मोनोलॉग दिया कमरे में कि bigg boss ने कोई भी मिस सिलेक्शन नहीं की है।
हम्म मिसकास्ट कोई भी नहीं है।
सारी सिलेक्शन मिसकास्ट कोई भी नहीं है, सारी सिलेक्शन बेहतरीन है, बस वो लोगों में अपनी अपनी खुद की कुछ मिस्टेक्स है, लेकिन सारे यूनिक है और एक हाँ।
बिल्कुल। ये बात है, ये बात है। बस मुझे लगता है नवेद मिसकास्ट है, क्योंकि उसके लिए या तो कोई सपोर्ट में कोई होना चाहिए था, उसकी सपोर्ट में भी कोई भी नहीं है, वो अकेला है और उसकी वजह से जो है ना वो उसके लिए उसके लिए नहा रहा है।
हम्म। इवन वो चौक पे जब बुलाया जाता है, ज़ाहिर सी बात है वो नहा रहे होते हैं, उनको नहीं समझ में आया होगा क्या बोला है bigg boss ने।
हम्म।
फिर फड्डा भी हो रहा था, फड्डे से वो यूज टू हो चुके हैं, I am use to it, उसने बोल दिया I am use to it.
हाँ, वो कहते हैं no no I am it's okay I am used it <laughs> तो वो है।
हाँ, चेयर वेयर उठा के वो गेम चल रही होती है उनकी सारी।
आ, लेकिन वो ऑब्वियसली उनके फेवर में चीज़ नहीं जा रही है, जो देख रहे हैं वो भी ये मिस कर रहे हैं कि यार नवेद का कोई इनपुट नहीं दिख रहा है सच।
हम्म। हम्म।
आप सबका इनपुट दिखता है कुछ ना कुछ, लेकिन नवेद थोड़े से एक्शन से आउट होते हैं, तो वो मुझे लगता है एलिमिनेशन भी होगी तो नवेद ही जो हॉट टारगेट लग रहे हैं।
हाँ। हाँ, जाते हुए नज़र आ रहे हैं इस वक्त।
इवन दो थ्रेट नहीं है किसी के लिए, लेकिन
bigg boss भी ज़्यादा उस पर एफर्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि अगर आप देखो कि सबको अलग अलग जो है ना मैसेजेस दिए जा रहे होते हैं, कहीं ना कहीं जो है वो कुछ सीक्रेट मैसेजेस या थेरेपी के ज़रिए जैसा अंकिता को बताया जा रहा होता है कि भाई तुम यूनिक हो, तुम ये करो ये नहीं करो। मनारा मुनव्वर को बुला के बताया जा रहा होता है कि भाई ये करें ये ना करें। विकी को टॉन्ट मारते मारते ये बताया जा रहा होता है कि भाई क्या कोई स्क्रिप्ट लिखी है नहीं लिखी है, किया है नहीं किया है। तो विकी को भी बताया जा रहा है कि भाई तुम्हारी पॉलिटिक्स कोई अलग लेवल पे चल रही है, सुधर जाओ। लेकिन नवीद के लिए जो है ना मुझे कोई एज सच कोई प्रॉम्प्ट bigg boss की तरफ से मुझे नज़र नहीं आ रहा।
हम्म।
मेरे ख्याल से bigg boss ने भी अपने हाथों पकड़ लिए कि शायद जाए।
हाँ वो भी है। रिंकू भी मुझे पिछले एपिसोड में पिछले एपिसोड में भी, इस एपिसोड में भी मुझे उनका कोई ना इनपुट दिखा, ना कोई आ, उनका कोई स्क्रीन टाइम दिखा कि यार।
रिंकू तो नज़र ही, रिंकू का तो क्या सीन है ये। हम्म हम्म हम्म। नहीं, जैसे सोनाली जिसी लड़ती हुई नज़र आ गई आज, जो जिग्ना और खानजादी का जो किचन का मसला चल रहा था, वो अपनी फ्रेंड के बिहाफ पे बोलना चाह रही थी, जिग्ना मैम गई थी इसको कहने दो, वो एक था।
हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल
अभिषेक तो सबसे टॉप में, वो तो हर रोज़ टारगेट ढूंढ रहे होते हैं, आज मैं इससे लड़ाई करूँ।
बिल्कुल।
अंकिता बोलती हुई नज़र आई है आज। ईशा जो मनारा से लड़ रही होती है वो अलग अपना एक फड्डा कर रही होती है, बाकी लोगों के साथ अलग बात कर रही होती है।
हम्म हम्म।
और हमारे
तो ये है हाँ क्योंकि बात वही है ना कि यार लोगों ने वोटिंग करनी है, अगर लोगों को आप देखेंगे नहीं तो वो वोट नहीं करेंगे ऑब्वियसली।
हाँ। नहीं देखेंगे, बिल्कुल ऐसा ही है।
तो वो स्क्रीन टाइम अगर आपको नहीं मिल रहा है, आप कुछ करोगे तो स्क्रीन टाइम मिलेगा ना, वो नहीं मिलता।
हम्म। तो मेरे ख्याल से bigg boss को पता है कि कौन से ऐसे कैरेक्टर्स हैं घर के जो कि फ़ायदेमंद है, तो उनको आप जो है वो प्रॉम्प्ट्स देते रहें और बाकी तो अपनी मौत खुद मरेंगे सारे जो वोटिंग से बाहर होंगे।
ये तो है।
तो ये सारा चक्कर है।
दूस हम्म, दूसरा एक यार मैं अगेन वही बोलूँगा, मुनव्वर का गेम मैं बड़ा एंजॉय कर रहा हूँ। और मुनव्वर ऐसा बंदा है जो कि मुझे लगता है कि यार ऐसा दोस्त ना सबके पास होना चाहिए, क्योंकि वो मनारा के साथ जो पूरी कॉन्वर्जेशन सारी हो रही होती है, हम रोज़ ही देख रहे होते हैं उसको, जिस तरीके से मोटिवेट कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है, वो एक अच्छी वाइब्स भी देता है, ठीक है, वो अच्छी वाइब्स आती हैं।
हम्म। हम्म। वाइब्स अच्छी आती है।
आप कह रहे हो यार बंदा अच्छा ये नहीं हो रहा कि यार वो अपनी ही सिर्फ सेल्फिश गेम खेल रहा है या वो किसी के अगेंस्ट किसी की बुराई नहीं करता, वो क्या नहीं वो बुराई है, वो किसी के अगेंस्ट को कर रहा हो कि वो उसको सिर्फ समझाता है कि यार तुम क्या हो, कैसे हो और कैसे कर सकती हो।
नहीं। हम्म।
अब जैसे वो पूरी कॉन्वर्जेशन में बता रहा था कि यार कि अगर तुम्हारी इनसे विकी से इन लोगों से नहीं बन रही तो तुम दूसरों से करो, दूसरों से कनेक्ट करो, ज़रूरी तो नहीं कि अगर एक से नहीं बनी तुम किसी से नहीं करोगी।
हाँ ज़रूर, यही थोड़ी है। हाँ।
तो वो बड़े अच्छे उसको ट्रैक पे लेके चल रहे हैं और बड़ा अगर मनारा अगर आगे जाती है तो उसमें एक बड़ा रोल हो, होगा मुनव्वर का, जो कि आगे लेके चल रहा है और बड़ा बड़ा अच्छा दोस्ती का वो सबूत दे रहा है, तो वो मैं बड़ा एंजॉय कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म। तो यही चीज़ इन कंपैरिजन टू अगर विकी देखें तो उसका एक सिलेक्टेड ग्रुप है जिसको वो देख रहा है कि यार मैं इसी से बात करूँ, उनको समझाऊँ, जो उनके काम के लोग हैं उनको वो समझा रहा है, उनसे दोस्ती बढ़ा रहा है।
हम्म हम्म।
तो उनसे विकी से थोड़ी सी बिल्कुल ही स्ट्रेटेजी वाली मुझे वाइब आती है कि
विकी विकी स्ट्रेटेजी वो दिमाग से ना, वो प्लानिंग के साथ खेल रहे हैं, ठीक है, मुझे लग रहा है कि और पता है बात ये होती है कि bigg boss भी भाई नया नहीं है, bigg boss की पूरी टीम है, सत्रहवां सीज़न है ये, तो उनको भी पता है कि यार किस तरीके से क्या चीज़ होती है, तो वो उसके प्लान को फ्लॉप कर देंगे अगर वो कोई प्लान के साथ आया और प्लान के साथ चल रहा है, जो कि हुआ भी, जो उसको एक्सपोज किया हुआ है विकी भाई को क्यों टारगेट कर रहे हैं bigg boss, क्योंकि ऑब्वियसली उन्हें पता है कि यार ये वो पूरे आए हुए थे कि मैं लीड लूंगा और पूरा वो डायरेक्ट कर रहे हो, बोले ऐसे करो वैसे करो, कंटेंट मैं दे रहा हूँ, प्रैंक सोच के आए थे कि मैं करूँगा।
प्रॉपर प्लानिंग से जो बंदा आया हुआ है वो विकी है इस वक्त। हम्म। हाँ। कंटेंट मैं दे रहा हूँ।
उनको शुरू से था कि यार ये चीज़ मैं करके आ रहा हूँ, ठीक है, और मैंने ऐसे लेके चलना है, तो कि फिर bigg boss ने बोला बेटा ठीक है अगर तुम bigg boss बनोगे तो फिर जब भी उनको टारगेट किया हुआ है।
हम्म। अच्छा वैसे आ, कुछ अल्फाज कुछ लैंग्वेज ऐसी यूज़ की गई ड्यूरिंग फाइट तो जैसे अरुण की वो फाइट चल रही थी टास्क के ऊपर और अभिषेक कह रहे थे और वो कह रहे थे भाई तो अरुण ने कुछ ऐसे अल्फाज यूज़ किए कि हम क्या यहाँ पर ये कर रहे हैं कब से?
किसकी फाइट है? हम्म। हम्म हम्म।
फिर एक बार जो है वो विकी ने भी वही अल्फाज अभिषेक को समझाते हुए बोला कि भाई अगर तूने अब उसको बोला तो मैं तेरी इस तरह से कर दूंगा।
हम्म।
तो हाथ उठाना तो मना है लेकिन इस तरीके से लैंग्वेज यूज़ करना, खैर वो बीप कर देते हैं bigg boss वाले, तो वो क्या अलाउड है इस तरीके से?
अलाउड नहीं होती तो बोल चुके होते।
क्योंकि अभिषेक ने जब अरुण ने ये अल्फाज यूज़ किए तो अभिषेक ने बोला ये क्या बोला, वापस रिपीट करना, क्या अल्फाज यूज़ किया आपने?
हम्म हाँ। क्योंकि बात होती है कि हीट ऑफ द मोमेंट में ना वो चीज़ें ऐसी निकल जाती हैं।
हम्म। हम्म।
आप कितना भी ऑब्वियसली सबकी नेचर अलग होती है, तो वो निकल गई तो निकल गई। अलाउ तो ऐसा सच नहीं है, ठीक है, गाली भी नहीं है अलाउ बिल्कुल, लेकिन अगर निकल गई तो फिर इतना नहीं है कि आप उसको अगर बार बार रिपीट हो रहा है, जानबूझ के बंदा कर रहा है, तो ऑब्वियसली कोई एक्शन लिया जाएगा।
हम्म। क्या कर सकते हाँ घर का माहौल कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो रहा हो।
हाँ, कोई एक्शन लिया जाएगा, लेकिन अगर एक बार हो गई और निकल गई मुँह से, क्योंकि ऑब्वियसली जो आपकी नेचर में होती है, जब आप एग्रेसिव होते हो तो वो बस निकलता है, आप सोचते नहीं हो, फिल्टर हट जाता है, तो वो अनफिल्टर्ड वर्ड्स निकल रहे होते हैं, तो ये सारा होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा प्रोमो में हमने देखा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलवाई गई है नेक्स्ट एपिसोड के लिए और उसमें जिग्ना मैम जो है वो बैठी है और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है और उनसे कुछ काफ़ी सख्त किस्म के अल्फाज सवालात किए जा रहे हैं, सॉरी उनसे काफ़ी सख्त किस्म के सवालात किए जा रहे हैं, तो वो काफ़ी कॉन्फिडेंटली सारे जवाब दे रही है और कुछ उनको एज अ मीडिया पर्सन जो जो टारगेट करने की कोशिश कर रहे थे तो उल्टा वो उनको टारगेट करने लग गई कि भाई तुम नहीं हो क्या मतलब
हम्म। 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 ये तो मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई bigg boss की, जब शुरू में पहला एपिसोड था तो बैठ के ऐश्वर्या बता रही होती है कि यार जिस गेम में इसकी सिलेक्शन हुई थी bigg boss की पास की, तो उन्होंने बोला कि भाई आप प्रेजेंट में हैं, ठीक है, आप पास में नहीं है, तो आप पुरानी बातें हैं और दूसरे शोज़ की बातें हैं, दूसरी चीज़ों की बातें क्यों कर।
पास्ट के ऊपर। हम्म। नहीं करें। हम्म।
तो यहाँ पे उन्होंने पूरा सेटअप बना के, ठीक है, पूरी मीडिया बुला के कि भाई तुम उसके पास पे क्वेश्चन करो, तो वो मुझे समझ नहीं आई कि यार ये डबल स्टैंडर्ड कि अब आप एक चीज़ मना कर रहे हो, आप प्रेजेंट में हो, ठीक है, और आप जो लोग गेम खेल रहे हैं उसकी तरफ कोई चीज़ करो, आप पास के लोग बुला के उसको टारगेट करना ताकि उसकी और वो ज़ख्म पे कहते हैं ना नमक छिड़कना, तो वाली चीज़ें हो रही हैं, तो मुझे वो समझ नहीं आई।
हाँ क्यों हो रहा है? हम्म। नमक छिड़कना जख्म पे। या तो उनकी पोजीशन इस bigg boss में इस कैरेक्टर को लाने का मकसद ये है कि उसकी पोजीशन क्लियर की जाए, जनता के सामने बताया जाए कि भाई क्या सच है क्या झूठ। लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है कि अगर उनको अलाउ किया जा रहा है,
भाई उसकी लाइफ पर ड्रामा बना दो कलर्स टीवी पे यार, ये क्या बात है। bigg boss सिर्फ इस, सिर्फ bigg boss में इसलिए बुलाया कि उसको बुला के सवाल करके उसे क्लियर करें, तो ये ऐसा तो नहीं, सेंस नहीं बनती।
उनकी बायोपिक बना दो। हाँ। हाँ तो तो या तो सबको मौका मिल मिलना चाहिए, फिर तो मुनव्वर को भी मौका मिलना चाहिए, वो भी इस एक मसले की वजह से जेल जा चुके हैं।
जो बात है, सबके अपने अपने कोई ना कोई इशू होते हैं, सब फिर अपनी चीज़ें क्लियर करते हैं, तो ये तो नहीं बनता।
हाँ। खैर ये प्रोमो है, हमें नहीं पता कि एक्चुअल में हुआ क्या, जिस वजह से हुआ, कुछ और भी रीज़न हो सकता है, लेकिन अभी तक तो ये लग रहा है कि पास्ट की बातें क्यों हो रही है।
हाँ। हाँ, तो मुझे भी यही कि यार ये सेंस नहीं बनती कि आप एक चलो टास्क हो कुछ हो, लेकिन ये
हम्म। क्या पता सबकी एक एक करके बारी आ रही हो।
प्रेस कॉन्फ्रेंस सबको निकलना हो।
फिर भी आ रही हो, जो भी आ रही हो, लेकिन आप पास की बात bigg boss को नहीं करवानी चाहिए ना।
अच्छा ये भी सीन है एज ए कंटेस्टेंट आपस में पास्ट की बात नहीं कर सकते, लेकिन अगर एक बाहर से आउटसाइडर आ रहा है, शायद वो तो रूल उसके पे अप्लाई नहीं होता।
हम्म नहीं, लेकिन पास की उस वक्त भी वो बात कर रही थी मेरे ख्याल से फ़र्स्ट एपिसोड के अंदर कर गार्डन में बैठ के, ठीक है, लेकिन जब उसको रोका ऐश्वर्या को तो फिर उस पर भी नहीं गए।
पहले भी कर चुकी, गार्डन में बैठ के बता रही थी। हम्म। bigg boss का घर है, bigg boss की मर्ज़ी, bigg boss कुछ भी कर सकते हैं, उनके खुद के रूल्स हैं।
हाँ कोई ना कोई स्ट्रेटजी होगी, लेकिन यह है कि समझ नहीं आई थोड़ी सी।
हाँ।
लेकिन ओवरऑल एक्साइटिंग था एपिसोड और मैं मैं ये अभी भी लग रहा है शायद हो सकता है वो अंकिता और विकी वाला शायद अगले एपिसोड के अंदर आए, क्योंकि मैं बड़ा उसका करा था कि इनका बॉन्ड का क्या होगा कि यार अगर वो ऐसा कहती है कि भाई तुम अलग हो, नहीं हो था तो मैं तुम्हारे लिए आई तो क्या उनका?
हाँ। ऐश्वर्या और नील ने तो ये भी एग्री किया कि अगर वो अलग होना चाह रहे हैं या अलग घर में जाना चाह रहे हैं।
हाँ और मेरे ख्याल से होना भी चाहिए। आप यहाँ पे एज ए इंडिविजुअल कंटेस्टेंट बन के आए हो तो इंडिविजुअल कंटेस्टेंट खेलो कि जीतना है एक ना दोनों नहीं जीतना।
हम्म। हाँ। ट्राई करना चाहिए वैसे अलग होके, देखना भी चाहिए।
करना चाहिए। मतलब साथ तो ये नहीं हाँ ये नहीं कह रहे कि बात नहीं करो, कुछ नहीं करो, लेकिन थोड़ा सा अलग अलग खेलना चाहिए।
दोनों की पर्सनालिटीज निकल के फिर बाहर आएंगी। हाँ हाँ। बिल्कुल।
तो ये चीज़ तो है। खैर देखते हैं आगे आगे क्या होता है। अभी तो स्टार्टिंग है सिर्फ, अभी तो क्या कहते हैं पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
पिक्चर अभी बाकी है दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा आज का एपिसोड, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। Bye bye.